चलो फटाफट जो बचा कुछ एफटी है वो कर लेते हैं, फिर कल से हमें स्कीम पढ़नी है। हम पढ़ रहे थे प्रिंसिपल और रिस्ट्रिक्शंस। तो अगर, अगर किसी पर्सन को कोई चीज एक्सपोर्ट करनी है तो वहां पे हमारे लिए कुछ प्रोहिबिशंस हैं और रिस्ट्रिक्शंस है कि ये काम हम नहीं कर सकते। ये कौन लगा रहा है रिस्ट्रिक्शंस? डीजीएफटी। ठीक है, पहले बोल रहा है फूड स्टफ्स एक्सपोर्ट मत करो, खाने पीने की चीजें जो असेंशियल प्रोडक्ट्स हैं, प्रिवेंटिंग और रिलीविंग क्रिटिकल शॉर्टेज, जिसकी इंडिया में शॉर्टेज है वो तुम एक्सपोर्ट करोगे क्या? नहीं, वो तुमको इस चीज में रिस्ट्रिक्शंस जरूर लगाएगा। ठीक है, एक import and export necessary application of standard regulation for classification, grading, marketing और कमोडिटीज इन इंटरनेशनल ट्रेड। कुछ चीजें जिसमें हमने ग्रेड लगा दी है कि ये सारी चीजें इंटरनेशनल ट्रेड नहीं हो सकती, हमने स्पेसिफिकली उसके रेगुलेशंस बना दिए, स्टैंडर्ड्स बना दिए, उसका भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया नहीं जा सकता, जैसे बम बारूद वाली चीजें। ठीक है, उसके बाद फिर an import of fishery products imported in any form, enforcement of governmental measures, restrict production of domestic product for certain other purposes. वहां की मछलियां अगर तुम यहाँ बुला रहे हो तो उसका अगर कोई और प्रोडक्ट, मतलब वो तुम्हारे लिए है एक प्रोडक्ट रॉ मटेरियल जैसे, उसके बाद तुम उससे कैल्शियम की गोलियां बना रहे हो या कुछ भी ऐसा बना रहे हो, तो वो हम तुम्हें उसे रिस्ट्रिक्ट करते हैं, तुम्हें बुलाना है तुम बुलाओ, तुम्हें अपने ओन पर्पस के लिए यूज करना है करो, लेकिन उससे अगर कुछ और प्रोड्यूस करके मार्केट में बेचोगे तो उसके लिए हम रिस्ट्रिक्शंस आपको लगा देंगे। ठीक है, पहला क्या है? फूड स्टफ। दूसरा क्या है? जिसके रेगुलेशंस हैं वो भी मत करो। तीसरा क्या है? फिशरीज प्रोडक्ट। चौथा, in, uh, on the import to safeguard country's external financial position and to ensure level of reserves. तो हम ऐसी भी चीजों को मना करेंगे जिससे हमारी posi-, financial position affect होगी। ठीक है, ऐसे कोई भी प्रोडक्ट्स हम आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं करने देंगे, ऐसी कोई महंगी चीज हम आपको म-, मंगाने नहीं देंगे बाहर से जिससे हमारी फाइनेंशियल पोजीशन डगमगाएगी। ठीक है, and import to promote establishment of a particular industry, कोई ऐसी चीज जिससे बाहर का ज्यादा प्रमोशन हो रहा हो हम उससे आपको नहीं, क्योंकि क्या होगा उससे आप, आपको तो उस इंपोर्ट प्रोडक्ट से फायदा हुआ, हमारी कंट्री वाले लोग भी उसके लिए एडिक्शन हो जाएंगे, तो हम ऐसी चीजों को प्रमोट नहीं करेंगे कि आप इस चीज को इंपोर्ट करो। पहला क्या है? फूड स्टफ। दूसरा बच्चे रेगुलेशंस हैं जिसके अगेंस्ट। तीसरा फिशरीज प्रोडक्ट। चौथा फाइनेंशियल पोजीशन हिला दे। पांचवा कोई भी ऐसा establishment of a country, establishment of a product जिससे इंडिया कंट्री अफेक्ट हो। उसके बाद prevention of sudden increase in imports from causing serious injury to domestic producers और to relief producers who have suffered such injury. एक बार हमने कुछ इंपोर्ट मंगाया, उससे हमारी फैक्ट्री में कुछ ना कुछ इंजरी हुई, उसको खाने से बहुत लोग अफेक्ट हुए, तो इस चीज को आगे हम ना बढ़ाएं, ऐसी सीवियर इंजरी और ना बढ़े, इसलिए हम पहले ही उस चीज को रिस्ट्रिक्ट या प्रोहिबिट कर देंगे। ठीक है, एक बार गड़बड़ हो गई जिससे इंक्रीज और इंपोर्ट्स हो सकता है और आगे इंजरी आ सकती है, वो चीज को हम क्या कर देंगे? प्रोहिबिट कर देंगे। पहला क्या है? फूड स्टफ। दूसरा रेगुलेशन, तीसरा फिशरीज प्रोडक्ट, चौथा फाइनेंशियल पोजीशन हिल जाएगी, पांचवा Establishment of a product allow नहीं करेंगे। सिक्स्थ, जिससे इंजरी होगी, ठीक है। पब्लिक मॉरल अगर अफेक्ट होगा या मेंटेन पब्लिक ऑर्डर करने के लिए अगर हमको कोई रिस्ट्रिक्शंस लगाने हो तो हम वो भी लगा देंगे। Human protection, animal, plant life, health, इन सब का प्रोटेक्शन करना हो तो भी हम प्रोहिबिशन या रिस्ट्रिक्शंस आप पे लगा देंगे। रिलेटिंग टू इम्पोर्टेशन और एक्सपोर्टेशन ऑफ गोल्ड और सिल्वर, हम कभी भी गोल्ड और सिल्वर अपना एक्सपोर्ट करना अलाउ नहीं करते। हमारे इंडिया का गोल्ड हमारे इंडिया में रहे, हम ज्यादा इस चीज का एक्सपोर्ट करना अलाउ नहीं करते, ठीक है। दुबई से लेके आना है ले लो, यहाँ से हम ले जाना बहुत जगह रिस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं, ठीक है। पहला क्या है? फूड स्टफ्स, दूसरा रेगुलेशंस, तीसरा फिशरीज प्रोडक्ट, चौथा फाइनेंशियल पोजीशंस, पांचवा पर्टिकुलर स्टैचमेंट ऑफ अ प्रोडक्ट या फिर industry, sixth serious injuries, seventh public order या मेंटेन करना पब्लिक ऑर्डर या पब्लिक हेल्थ अफेक्ट हो रही है, फिर एनिमल प्लांट ह्यूमन हेल्थ सब कुछ, फिर eighth gold and silver, good, ठीक है। उसके बाद फिर आता है necessary to secure compliance with laws regulation relating to the protection of patent, trademark, copyrights and prevention of deceptive products. तो हमें कहीं पे भी अगर अपने ब्रांड की प्रोटेक्शन करनी हो तो उस चीज को भी हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना अलाउ नहीं करेंगे। मतलब कि अगर यहाँ पे एक ब्रांड ऑलरेडी चल रहा है हमारा, जैसे एम एम ब्रांड, अब अब्रॉड में भी किसी ने इसको रजिस्टर करा रखा है, उसको बुलाने से यहाँ पे पेटेंट ट्रेडमार्क का इशू आ सकता है, ठीक है, या फिर इस प्रोडक्ट को बाहर इंपोर्ट करने से इश्यू आ सकता है कि लोग कंफ्यूज हो जाएँ। तो हम ऐसे लोगों को, क्योंकि प्रीवियस लॉ अलाउ नहीं करता था, तो इस इधर पे हम लॉ एंड कंप्लायंस के अगेंस्ट जाके ये वाले काम नहीं कर सकते, ठीक है। अब relating to product of prisoner labour, jail वाले लोगों को काम भी इंपोर्ट, उनको अगर कुछ इंपोर्ट करके मंगाना है तो वो भी हम अलाउ नहीं करते। Protection of national treasures, artics, artics, artistics या हिस्टोरिक या आर्कियोलॉजिकल वैल्यू, हमारे यहाँ के जो भी म्यूजियम्स में रखा रहता है वो हम इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करने आपको नहीं देंगे। हमारी इंडिया की चीजें हिस्ट्री यहीं रहे, बाहर की चीजों को लाके हम यहाँ हिस्ट्री नहीं दिखाएँगे, प्लस यहाँ की चीजें हम बाहर एक्सपोर्ट भी नहीं कर सकते। For conservation of national resources भी हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। Ensure essential quantities of domestic processing industries, जब यहाँ पे पहले अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो पहले हम देखेंगे कि डोमेस्टिक नीड्स फुलफिल हो रही हैं कि नहीं, फिर हम इसको एक्सपोर्ट करने अलाउ करेंगे। पहला क्या है बच्चे? फूड स्टफ, दूसरा रेगुलेशंस, तीसरा फिशरीज, चौथा इंडस्ट्रीज जो एस्टैब्लिशमेंट ऑफ इंडस्ट्री कर रहे हैं, पांचवा फाइनेंशियल पोजीशन उसकी हिलनी नहीं चाहिए, sixth serious injury, seventh public morality या maintain public order, seventh, eighth protection of human health animal, ninth gold and silver, tenth प्रोटेक्शन ऑफ आईपीआर बोल सकते हैं हम, ठीक है, ट्रेड पेटेंट्स, फिर, अ, लॉ, फिर प्रिजनर लेबर से रिलेटेड, फिर नेशनल रिसोर्सेज, या फिर और है फिर हिस्टोरिकल चीजें, ठीक है। एसेंशियल ऑफ एक्विजिशन और distribution of products in general and local short supply, जिसका सप्लाई यहाँ शॉर्ट है उसको भी हम एक्सपोर्ट करने नहीं देंगे, ठीक है। अब for the protection of country essential security interest, पहला है रिलेटिंग टू फिशनेबल मटेरियल्स, यानी केमिकल बेस्ड जिससे बम बारूद बन सकता है, तो पहले हमारे इंडिया में हम बनाएँगे फिर हम आपको उसके लिए एक्सपोर्ट करने देंगे। Traffic in arms, ammunition, implements of war, हमारे जैसे यहाँ जो बन, गन बनती है इसका हम एक्सपोर्ट करने नहीं देंगे, पता चला हम ही, हमारे ही ऊपर वॉर आ जाए, ठीक है। Take in time of war और अदर इमरजेंसी इन इंटरनेशनल रिलेशंस, तो अगर इमरजेंसी आती तो पहले आप किसको बचाओगे? इंडिया को। पता चला सारा माल एक्सपोर्ट करते गए कि इंटरनेशनल वॉर हो रहा है तो हम तो एक्सपोर्ट करेंगे ना सर, वो हमें पैसा दे रहे हैं, पहले इंडिया को बचाओ फिर एक्सपोर्ट करो, ठीक है। In pursuance of country obligation under United Nation Charter for maintenance of international peace and security भी हम आपको कोई भी एक्सपोर्ट के लिए रिस्ट्रिक्शंस या प्रोहिबिशंस लगा सकते हैं। सबको याद हो गए? हाँ, इजी है। नेचुरल रिसोर्सेज याद रखना, plant life, human element, gold and silver, prisoner labour, moral, public morality, food stuffs, IPR, यहाँ के लॉ रूल्स रेगुलेशंस मेंटेन करने के लिए जिसका भी यहाँ पे शॉर्टेज है वो हम आपको एक्सपोर्ट करने अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है। फिर इंडियन, अ, अपने कंट्री के सिक्योरिटी इंटरेस्ट में आ जाते हैं फिशनेबल मटेरियल्स, ट्रैफिक के नाम्स, या फिर इमरजेंसी इंटरनेशनल रिलेशन में अगर कोई भी आपको एक्सपोर्ट करना है तो वहाँ पे प्रोहिबिशन रिस्ट्रिक्शन लग सकता है, ठीक है। Export and import of restricted goods and product, इसका एक प्रिस्क्राइब नोटिफिकेशन, अब मैं बताती जाऊँगी सुनते जाना, ठीक है। इसका एक प्रिस्क्राइब नोटिफिकेशन आ जाएगा जहाँ पे उनको स्पेसिफिकली जो चीज इस लिस्ट में नहीं है अलग से इंक्लूड करनी है तो नोटिफाई कर देगा डीजीएफटी या हैंडबुक प्रोसीजर में डलवा देगा, फिर वो चीज का रिस्ट्रिक्शन हो जाएगा, ये गुड्स एंड सर्विसेज ना इंपोर्ट हो सकती है ना एक्सपोर्ट हो सकती है। एक्चुअल यूजर हमने कल पढ़ा था, एक्चुअल यूजर मतलब आगे प्रोड्यूस करने के लिए कोई पर्सन वहाँ से कोई चीज इंपोर्ट करता है और यहाँ पे उस चीज को रॉ मटेरियल यूज करके एक नया कोई प्रोडक्शन करता है, ठीक है। उसको, उसको इस चीज का ऑथराइजेशन है, तो इंडस्ट्रियल बेस्ड हो या नॉन इंडस्ट्रियल बेस्ड उसका प्रोडक्ट हो, उसके पास ये टर्म्स एंड कंडीशंस उसको फुलफिल करनी है कि आपने क्या माल मंगाया, ठीक है, किस क्वांटिटी में मंगाया, उसके बाद क्या कंडीशन है, क्या ऑब्लिगेशन है, क्योंकि आप इसको एक्सपोर्ट करोगे तो आपके ऊपर क्या ऑब्लिगेशन है, क्या एक्सपोर्ट करना है, कितना एक्सपोर्ट करना है, मिनिमम वैल्यू मिनिमम प्राइस क्या रखोगे, बैंक गारंटी लीगल अंडरटेकिंग ली है कि नहीं, और वैलिडिटी पीरियड क्या है, स्पेसिफाइड है हैंडबुक प्रोसीजर में, तो आपने वो चीज मेंटेन करी है कि नहीं, ठीक है। ये हमने पढ़ा था। फिर आ जाता है पीनल एक्शन भी हमने देखा था, प्रोहिबिशन भी देखा था।
अब आ जाते हैं import export through state trading enterprise. Government ने कुछ एंटरप्राइज को स्टेटस दे रखा है स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइज, तो ये गवर्नमेंटल भी होते हैं और नॉन गवर्नमेंटल एंटरप्राइज भी होते हैं। इसमें आ जाते हैं marketing boards which deals with goods of export and import. कुछ नहीं है, ये वो लोग हैं जिनको टैगलाइन दे दी है स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइज। ये एक इंडस्ट्री है जो गवर्नमेंट बेस्ड भी हो सकती है और नॉन गवर्नमेंट। करती क्या है? इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ठीक है। इन लोगों को जब ये टैग लाइन दी हुई है ना, तो एक लिस्ट है जिसमें इन सबके नाम है कि ये लोग कौन है, स्टेट ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस हैं। इन लोगों के purchases, sales involving import export solely in accordance with the commercial transaction including price, quality, availability, marketability, transport, such are the conditions. जैसी भी हैंडबुक प्रोसीजर में या डीजीएफटी जो बोलेंगे वो इनको फॉलो करनी है। DGFT other type of authorisation भी दे सकता है कि ये माल आप इंपोर्ट कर सकते हो, ये माल आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, ये माल इंपोर्ट नहीं कर सकते, ये माल एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। ये सिर्फ मैं पढ़ाती जा रही हूँ, तुमको एक बार रीड करना है। उसके बाद ट्रेड विद स्पेसिफिक कंट्रीज, जैसे हमने पढ़ा था किन के साथ प्रोहिबिशंस हैं, वैसे डिक्लेरेशंस भी हैं किन के साथ आप कर सकते हो, तो नेबरिंग कंट्री के साथ कर सकते हो। क्यों हमने ऐसी स्कीम में डाला है? ताकि हमारे हमारी इकोनॉमी की स्ट्रेंथ बढ़े, हमारे इकोनॉमी का प्रमोशन हो, डेवलपमेंट हो और यहाँ पे एक्सपोर्ट का ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ हो, ठीक है। Import of specific category of goods. अब देखना कुछ सैंपल्स हैं जो उन्होंने बोल अलाउ किया है, कुछ सैंपल्स हैं जो उन्होंने ऑथराइज हमको नहीं किया है मंगाने के लिए, या कुछ जगह पे बोल दिया कि इस चीज को रिस्ट्रिक्शन है, इस चीज में प्रोहिबिशन है, इस चीज में कंडीशन है, इस चीज में परमिशन है, ठीक है। No authorisation shall be required for import of bonafide technical and trade samples item restricted. मतलब कि जो हमारी लिस्ट है हैंडबुक प्रोसीजर में, आईटीसी एचसी याद है, एचएससी आईटी याद है, ठीक है, हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर जिसमें लिस्ट है, तो उसमें हमने डाल रखा है कि इनके आप सैंपल्स नहीं मंगा सकते, हमने कंप्लीटली रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे हैं, इन इनके सैंपल्स आप नहीं मंगा सकते। डायरेक्ट प्रोडक्ट लो, डायरेक्ट पेमेंट करो, सैंपल्स मंगाने का काम हम अलाउ नहीं कर रहे हैं। इंपोर्ट ऑफ गुड्स, कहीं जगह ना एफटीपी में बोल दिया है कि इंपोर्ट ऑफ गुड्स अलाउड नहीं है, ठीक है। हाँ हाँ, गिफ्ट्स, प्रॉपरली गिफ्ट्स, देखो कैसे गिफ्ट्स, जब आप अभी बहुत जगह अपने यहाँ होता है, बहुत ज्यादा होलसेल में माल खरीदो, ठीक है, सेल करने के लिए अगर आपने अ, बहुत सारी कंपनी स्कीम निकालती है, हमसे लाख रुपए लो, द-, दो लाख लो, पांच लाख लो, दस लाख का माल लो, तो अब एक लाख वाले जिसने एक लाख का माल लिया उसको एक बैग दे देंगे, जिसने पांच लाख का दिया है उसको एक मशीन दे देंगे, मतलब समझ लो ग्राइंडर मशीन और ये सब। जिसने दस लाख का लिया है तो उसको पूरा अवन उठा के दे देंगे, किसी को फ्रिज गिफ्ट कर देंगे, किसी को ट्रिप गिफ्ट कर देंगे। ट्रिप तो तुमने सुना ही होगा, बहुत सारी कंपनी ट्रिप दे देती हैं, ठीक है। तो अब तुमने 10 लाख का माल लिया, उसको घंट, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, 1 लाख का तुमको ट्रिप दे देगा, ठीक है। तो अब तुमको मैं उस सेंस में समझा रही हूँ कि ये जो वाले गिफ्ट्स हैं जो इंपोर्ट करने पर देते हैं, तो ये हमने अलाउ नहीं किए हैं, ठीक है। तो import of goods include those purchased of e commerce portal through post और courier where custom clearance is sought as gift prohibited, ठीक है, एक्सेप्ट लाइफ सेविंग ड्रग्स या मेडिसिन या फिर राखी, राखी जो अपन बांधते हैं, ठीक है, वो आपको मंगानी है तो आप मंगा सकते हो, पर राखी के लिए कोई गिफ्ट है तो वो आप मंगा नहीं सकते, ठीक है। उनने पता नहीं क्यों एफटीपी में राखी स्पेसिफिकली, वो अलग चीज है। इंपोर्ट सैंपल्स मंगाए, ठीक है, अब अच्छा खासा माल मंगाया तो वो आपको गिफ्ट दे रहा है, तो वो प्रोहिबिटेड है कि वो सारे गिफ्ट्स वाली चीज, क्योंकि उससे आपको एडिक्शन हो जाएगा कि यार 10 लाख का इंपोर्ट करोगे ना तो वो गिफ्ट देंगे, तो हमने गिफ्ट प्रोहिबिटेड कर दिए हैं, ठीक है। ऐसे तुम यूएस कंपनी से तो बाहर से तो अपन जाते, बैगेज में तो आप कुछ भी लेके आओ, वो है आगे देखो पैसेंजर बैगेज लिखा है नीचे, इसमें आप कुछ भी लेके आओ कोई दिक्कत नहीं। अपन अब्रॉड जाते हैं, फोन लेके आते हैं, चीजें लेके आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सैंपल्स पहली बात रिस्ट्रिक्टेड है, गिफ्ट्स प्रोहिबिटेड है। अब passenger baggage terms and conditions के हिसाब से कुछ चीजें अलाउड है। जैसे दुबई जाते हो, पहले कुछ ऐसे लिमिटेशंस नहीं थी कि इतना गोल्ड लाना है, अब लिमिट कर दी है कि जितना वेरेबल गोल्ड है ना एक पर्सन, एक ह्यूमन बीइंग वेयर कर सकता है, स्पेसिफिकली लेडीज, क्योंकि बंदा तो इतने सारे मंगलसूत्र पहन के आएगा नहीं, ठीक है। तो वो जो वेरेबल होता है ना, सिर्फ वो लेके आ सकते हो, अलग से आप नहीं ला सकते। फोन भी स्पेसिफिकली जो आप यूज कर सकते हो ना वो लेके आ सकते हो। ये हर कंट्री का अलग-अलग चलता है, ठीक है। तो जो कंट्री आपको अलाउ करती है, ठीक है, हमने इंडिया के हिसाब से बोल दिया पैसेंजर में टर्म्स एंड कंडीशंस के हिसाब से ले आओ। टर्म्स एंड कंडीशंस कौन लगा रहा है? डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज लगा रहे हैं। तो अगर आपको वो चीज बोल रहा है 5 फोन लेके जा सकते हो, लेके जा सकते हो। अगर वो कंट्री बोल रहा है कि नहीं एक सिंगल फोन जो आप यूज करता हुआ, बॉक्सेस अलाउड नहीं है, अच्छा क्या ला ही नहीं सकते, ऐसा नहीं है, लेके आओ, कस्टम ड्यूटी भरनी पड़ती है, ठीक है, तो फिर उतनी एक्सपेंसिव ड्यूटी भी भरो। तो depending on the terms and conditions, हमको टर्म्स एंड कंडीशन नहीं दी, उनने दिया है बोनाफाइड हाउस होल्ड गुड्स चाहिए, घर में रखने के लिए कुछ चाहिए, पर्सनल इफेक्ट्स के लिए चाहिए, may be imported as a part of passenger baggage as per the limits, terms, conditions thereof in the baggage rules notified by Ministry of Finance. तो अपने बैग में घर का सामान, खुद का यूज का सामान, फोन, ज्वेलरी सब लेके आ सकते हो, but as per the limits provided by the Ministry of Finance. Sample such as items otherwise freely importable under FTP are also imported as a part of passenger bags without any authorization subject to baggage rules. मैं तुमको बताऊं, इतने सारे स्किन केयर प्रोडक्ट्स आते हैं, काफी सारे इंपोर्ट होके आते हैं, ठीक है। अब सैंपल्स कैसे आते हैं इंडिया में, जो इन्फ्लुएंसर्स होती हैं, जो ये मेकअप वेकअप करती रहती है दिन भर इंस्टाग्राम में, वो लोग को ब्रांड्स बुलाते हैं अब्रॉड, ठीक है। रिसेंटली कुछ इन्फ्लुएंसर्स कोरिया गई थी, ठीक है, सियोल। अब वहाँ उनको बुलाया था स्किन केयर प्रोडक्ट्स के लिए, तो उनको खरीदने की जरूरत नहीं थी, उनको वहाँ सैंपल सॉर्टेड दिखाए कि कैसे बनता है, क्या बनता है, फिर वो सैंपल्स लेके आई हैं। अब वो जब सैंपल्स लेके आई हैं तो यहाँ पे उस चीज़ को प्रमोट करेंगी, यहाँ प्रमोट करेंगी तो हम जैसे लोग उनको ऑर्डर करेंगे, तो वहाँ की सेल होगी, तो वो सैंपल्स लेना अलाउड है। अब समझ आया? पर वो भी एज पर बैगेज रूल्स। तो बच्चे हर चीज उनने बस ये लिख दी, जिस चीज में हमने कंडीशन दी वो कर लो, जिस चीज में D B, D, D G F T ने रिस्ट्रिक्शंस दिए हैं वो कर लो, जिस चीज में प्रोहिबिशन है वो मत करो, जो हमने बोला है वैसा कर लो। तो पॉलिसी में अभी जितना हम बैगेज वाला पढ़ रहे हैं, इसमें कौन से रूल्स की बात कर रहा है, वो बैगेज रूल्स की बात कर रहा है, ठीक है। एक्सपोर्टर्स कमिंग फ्रॉम अब्रॉड, अब हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं लेकिन हम अब्रॉड गए थे देखने और क्या क्या है, तो क्या हम कुछ नहीं ला सकते हैं? ला सकते हैं। तो हमको भी अलाउ किया गया है टू इम्पोर्ट। क्या ला सकते हो? ड्रॉइंग्स ला सकते हो, पैटर्न्स ला सकते हो, कोई ना कोई लेबल, वहाँ के प्राइस टैग्स ला सकते हो, बटन्स, बेल्ट्स, ट्रिमिंग्स, कटिंग्स मिलती हैं अगर कपड़े की, वो ला सकते हो, एम्बलिशमेंट्स लेके आ सकते हो, छोटे छोटे स्टोन्स अगर आपको मिले, डिपेंडिंग आप किस चीज का बिजनेस करते हो। तो एक्सपोर्टर्स को भी बोल दिया ये सारी चीजों का इंपोर्ट आप कर सकते हो। Required for export as a part of their passenger bag without any authorisation subject to limit as laid down by FTP या रेलेवेंट कस्टम नोटिफिकेशंस। तो जो भी नोटिफिकेशंस लॉज में रूल्स में लिखा है वो आपको करना है, लेकिन आप ला सकते हो, लेकिन लिमिट्स आपके रूल्स में प्रिस्क्राइब्ड की गई है। एनी आइटम्स इंक्लूडिंग सैंपल्स और प्रोटोटाइप्स of items which import policy restricted prohibited is canalized by STR not permitted as a part of passage. जो चीज प्रोहिबिटेड है वो परमिशन मिलेगी क्या? नहीं। देखो बच्चे अभी पढ़ा गिफ्ट्स प्रोहिबिटेड है, सैंपल्स रिस्ट्रिक्टेड है, वही चीज अगर इंपोर्ट थ्रू पैसेंजर बैग में अलाउ होगी क्या? नहीं। यहाँ पे भी अगर रिस्ट्रिक्शंस ऊपर अप्लाइड है तो यहाँ पे भी आप पे वो रिस्ट्रिक्शंस लगेंगे, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा, सैंपल्स नहीं ला सकते, ऑथराइजेशन नहीं है क्योंकि रिस्ट्रिक्शंस है, गिफ्ट्स कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है, पैसेंजर बैग्स में यस ला सकते हो as per your baggage rules. Re import of goods are repaired abroad, machine लेके आई, खराब हो गई, यहाँ बनेगी क्या? नहीं, तो वापस भेजना पड़ेगा, फिर वापस इंपोर्ट करना पड़ेगा ना, तो उसको कह रहे हैं री इंपोर्ट। तो कोई भी capital good, equipment, component, part, accessories whether imported और indigenous except those restricted under ITC may be sent abroad for repair, testing, qualify, improvement, upgradation, standard of technology और री इंपोर्टेड विदाउट एन ऑथराइजेशन। इसके लिए तुम्हें कोई भी परमिशन लेने की जरूरत नहीं। अगर इसमें रिस्ट्रिक्शंस हैं तो इंपोर्ट नहीं कर सकते आप, इसको री इंपोर्ट नहीं करा सकते, लेकिन वैसे हर चीज हमने अलाउ करी है, इसलिए लिखा है except those restricted under ITC HS.
फिर import of goods used in projects abroad, ठीक है, कर सकते हो without an organisation. Import of prototypes, हाँ कोई न्यू सेकंड हैंड गुड्स या कोई प्रोटोटाइप्स लेने हैं, सैंपल्स लेने हैं, अलाउड है, पेमेंट ऑफ ड्यूटी करो विदाउट ऑथराइजेशन, ये वाली चीजें एक्चुअल यूजर ले सकता है, ठीक है। यहाँ से सेकंड हैंड गुड्स मंगाएगा, फर्स्ट हैंड बनाएगा और बेचेगा। इसको आपको रीड करना है, import policy for second hand goods. सब में ऑलमोस्ट दो चीजों में रिस्ट्रिक्शन है, फिर फ्री है, फिर रिस्ट्रिक्टेड है और फिर फ्री है। तो किस कौन कौन से सेकेंड हैंड गुड्स हम मंगा सकते हैं विथ रिस्ट्रिक्शंस और कैसे ऑथराइजेशन हमको इस चीज का मिलेगा, ठीक है। हाँ करो, रीड करके आना। Import policy for metallistic, metallic, metallic waste and scraps. तो अब <clears throat> इंपोर्ट ऑफ एनी, अब कोई भी चीज हजार्डियस होगी, टॉक्सिक होगी इंडिया के लिए, या फिर यहाँ पे डेंजरस होगी, तो वो हम अलाउ करेंगे क्या? नहीं। तो import of any form of metallic waste scrap subject to condition that it will not contain a hazardous toxic waste, radioactive contaminated waste scrap, contain radioactive material, any types of arm, ammunition, mine, shells, life, use, use of cartridge और अदर एक्सप्लोसिव मटेरियल इन ईदर फॉर्म। तो इन आप कर सकते हो मेटेलिक प्रोडक्ट्स, वहां से वेस्ट ये सब मंगा सकते हो, लेकिन वो नॉन हजार्डियस होने चाहिए, ठीक है। कहीं की भी किसी भी तरीके का टॉक्सिक नहीं होना चाहिए, उसमें कोई भी बम बारूद वाली चीजें भी इन्वॉल्व नहीं होनी चाहिए। Removal of scrap and waste from SEZ. SEZ unit developer को developer may be allowed to dispose of in DTA any waste scrap including any form of material generated during the manufacturing and processing. अब एसईजेड कहाँ होता है? इंडिया में ही होता है ना, लेकिन उसको हम क्या बोलते हैं, एक अलग सा जोन है। अब उधर पे उस इंडस्ट्री में बनाया, मैंने तुम लोगों को बताया था एसईजेड कहाँ होता है, जब ट्रेन में जाते तो जो वेकेट एरिया थे, अब वहाँ कचरा आएगा तो कहाँ फेंकेगा, इंडिया में ही देगा ना, डीटीए डोमेस्टिक टैरिफ एरिया में ही देगा, तो पॉलिसी में लिख दिया है। लेकिन एसईजेड के अगेंस्ट अगर कोई ऐसा कचरा आता है जो शायद हजार्डस भी होगा, तो उसको डंप, उसको डिस्पोज ऑफ डीटीए के यहाँ पे वो कर सकता है विदाउट एनी ऑथराइजेशन, उसको उस चीज के लिए हम प्रॉब्लम नहीं करेंगे। Other provisions related to import. अब देखो लीज फाइनेंस है तो no specific permission of DGFT, applicable custom duty, custom duty applicable होगी तो ही। तो ये तो अपन ने पढ़ा था ना कि आप अगर एसईजेड हो तो आप इंडिया का पार्ट हो, लेकिन ये एसईजेड है, बाकी क्या है डीटीए, तो इसको हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं ट्रीट। तो जब ये बाहर कोई चीज यहाँ से हम लाते हैं तो हमें कस्टम ड्यूटी भरनी पड़ती है। ये अगर कोई चीज बाहर से अंदर ला रही है तो भी इसको परमिशन लेनी पड़ती है। कहीं कहीं अगर ये कैपिटल गुड इंडिया डीटीए से लेती है और उसका, उसके बाद अच्छा खासा एक्सपोर्ट करती है तो हम इसको फ्री कर सकते हैं, पर वैसे तो इसको अब कचरा बाहर भेजने के लिए पेमेंट तो करनी पड़ेगी, ठीक है।
कुछ अदर प्रोविजंस हैं, मैंने तुम लोगों को बताया था अगर इंपोर्ट वगैरह करते हैं तो बैंक गारंटी वगैरह लेनी पड़ती है, same goes with export also, ठीक है। तो जब एक्चुअल यूजर पढ़ रहे थे तो वो क्या कर रहा था, इंपोर्ट कर रहा था, उसके बाद प्रोड्यूस करके क्या कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है, तो उसके ऊपर कुछ कंडीशंस लागू थी कि ऑब्लिगेशंस क्या है, सारी डिटेल्स दो। वैसे ही उसमें एक ऑब्लिगेशन था बैंक गारंटी और लीगल ऑफ अंडरटेकिंग ली है कि नहीं, वही सारे ऑब्लिगेशंस हैं जो आप फुलफिल करने हैं। सबसे पहले लीज फाइनेंसिंग अगर कर रहे हो, ठीक है, मतलब प्रॉपर्टी ली है लीज पे और उसको फाइनेंस भी करा रहे हो, उसका पेमेंट बैंक के थ्रू हो रहा है, तो कोई डीजीएफटी से स्पेशल परमिशन आपको लेने की जरूरत नहीं है for import of lease financing capital goods. लेकिन अगर एग्जीक्यूशन ऑफ लीगल, अगर अदर टाइप ऑफ इंपोर्ट आप करते हो जहां पे बैंक गारंटी की जरूरत है, जहां पे लीगल अंडरटेकिंग की जरूरत है, वहां आपको वो चीज लेनी पड़ेगी। Private public bonded warehouse for exports, ठीक है, private public bonded may be set up in DT as per rules regulation notification issued for customs act. SEZ को बोल दिया है डीटीए में क्या कर सकता है, वेयर हाउस अपना बना सकता है, ठीक है। Such goods may be cleared from home consumption accordance with the provision of FTP and approved authorisation. जो भी काम है वो एज पर परमिशन आप कर सकते हो। पॉलिसी में ये सारी चीजें उन्होंने डिक्लेयर नहीं की है, पॉलिसी ऐसी ही होती है हर जगह, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन की यही होती है, बस वो सिर्फ आपको रूल्स क्लियर वर्ड्स में दिखाना चाहते हैं कि अच्छा वेयर हाउस खोल सकते हो, खोल सकते हो, नहीं खोल सकते, नहीं खोल सकते, इसमें रिस्ट्रिक्शंस हैं, ठीक है, इसमें परमिशन लेनी है, ठीक है, बस यही यही पॉइंटर्स हैं, ठीक है, इसमें कुछ बहुत खास एक्सप्लेनेशन बच्चे है नहीं, ठीक है। उसके बाद the clearance of warehouse as per the provision of custom act, तो एसईजेड को करना है तो भी कस्टम एक्ट, नॉर्मली भी करना है तो भी custom act. Special provision of hide skin and semi finished goods, hide skin मतलब समझते हो, एनिमल्स की स्किन निकालना, ठीक है। तो अगर ये इंपोर्ट करनी है उसके लिए, लेदर बनाने के लिए ये इंपोर्ट करनी है तो उसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। Hide skin may be imported in public warehouse या private warehouse for the purpose of DTA sale and unsold items there can be re-exported such bonded ware on the payment of applicable rate of export duty, ठीक है। जैसे इंपोर्ट का पड़ा वैसे ही देखो नीचे एक्सपोर्ट का दिया हुआ है, ठीक है। एक्सपोर्ट में दिया हुआ है कि ऑल गुड्स may be exported without any restriction except जिसके लिए रेगुलेशन में दिया होगा कि ये सारी चीजें एक्सपोर्ट नहीं हो सकती, जो अभी पढ़ी। फूड स्टफ एक्सपोर्ट कर सकते क्या, न्यूक्लियर बॉम्ब्स एक्सपोर्ट कर सकते क्या। Other provision of under any law, DGFT may however specify through a public notice such terms and condi-, condition according to which any goods not including ITC HS may be exported without an authorization. Suppose आपको कोई ऐसा प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करना है जो आईटीसी में नहीं दिया हुआ, ठीक है, तो डीजीएफटी इसका एक पब्लिक नोटिस दे सकता है कि इसको एक्सपोर्ट विदाउट ऑथराइजेशन किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। Benefits of supporting manufacture, supporting manufacture मतलब नीचे देखो लिखा हुआ है, कंप्लीट मैन्युफैक्चर नहीं है, कुछ कुछ पार्ट आपको बना के देगा, मेन असेंबल करके आप बनाओगे, ठीक है। एक प्रोडक्ट आप बनाओगे, कुछ कुछ पार्ट उससे लोगे, एसेसरीज लोगे, मेन आप बनाओगे। तो ये लोग कौन हो गए आपके? सपोर्टिंग मैन्युफैक्चरर्स, ठीक है। थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चर भी बोल सकते हैं अपन इसको। For the benefit to accrue to the supporting manufacturer, names of the board supporting man as well as merchant exporter must figure in the concerned export document, especially in tax invoice, shipping bill and bill of export या air bill. यहाँ से कुछ भी एक्सपोर्ट करना है, किसने बनाया प्रोडक्ट? मैंने बनाया, लेकिन मेरा एक सपोर्टिंग मैन्युफैक्चर भी जो इसमें कुछ कुछ ऐसे आइटम्स लगे जो सपोर्टिंग मैन्युफैक्चर ने दी, तो उसका नाम भी मुझे लिखना पड़ेगा, तो मुझे कुछ ना कुछ बेनिफिट होगा, ठीक है। ऐसी थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चर आ गया जिसको हम, अच्छा इसमें एक्सेप्ट डीम है, डीम्ड एक्सपोर्ट अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है। थर्ड पार्टी एक्सपोर्ट्स है, shall be allowed under FTP. अब एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंट शिपिंग बिल में इसका भी नाम देना पड़ेगा। सैंपल्स का एक्सपोर्ट कर सकते क्या? यहाँ से हम इंपोर्ट कर पा रहे थे क्या? रिस्ट्रिक्शंस हो रहे थे तो ठीक है, इसमें भी यही है। Export of bonafide trade and technical samples are freely exportable shall be allowed without any limit. अगर कहीं पे हमें कुछ दिक्कत देनी होगी आपको तो हैंडबुक प्रोसीजर में हम आपको वो दे देंगे। गिफ्ट्स यहाँ से 5 लाख तक के गिफ्ट्स आप पहुंचा सकते हो, हमको कोई दिक्कत नहीं है। अब तुम लॉजिक समझो, क्यों इंपोर्ट ऑफ गिफ्ट्स मना कर रहे थे? क्योंकि तुम बीइंग इंडियंस अट्रैक्ट हो गए, हाँ गिफ्ट मिल रहा और इम्पोर्ट करेंगे और, और एक्स, तो वो उधर क्या बोलते थे, प्रोहिबिटेड है, लेने का ही नहीं, ठीक है, हमको आपसे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन तुम 5 लाख तक का एक्सपोर्ट करो, उसको अट्रैक्ट करो, हाँ इंडिया अच्छा दे रहा है, अच्छा दे रहा है, समझे, ठीक है, हाँ बढ़िया बुद्धि। एक्सपोर्ट ऑफ पैसेंजर बैगेज, तुमको वहां से कुछ भी लाने का अलाउड हो रहा था ना, इनको भी अलाउड है, यहाँ से लेके जाए। बोनाफाइड पर्सनल बैगेज में be exported either along with the passenger और unaccompanied within 1 year before after passenger departures from the item mentioned as restricted shall require an authorization. अगर कहीं रिस्ट्रिक्शंस हैं तो परमिशन लेके भी एक्सपोर्ट किया जा सकता है थ्रू अ पैसेंजर। एक बार इसको रीड करो। होम, अच्छा होमवर्क लिखा है मैंने, इंपोर्ट और इंपोर्ट फॉर एक्सपोर्ट। अब चीजें बाहर से मंगाई, उसके बाद यहाँ पे प्रोड्यूस किया और फिर से एक्सपोर्ट किया, उसके बारे में पॉइंटर्स हैं, ठीक है। तो जहां पे फ्रीली है वहां फ्रीली है, जहां रिस्ट्रिक्टेड है वहां रिस्ट्रिक्टेड है, सेम चीजें लिखी है। एक्सपोर्ट ऑफ रिप्लेसमेंट गुड्स, सामने वाले को नहीं पसंद आया, आपको क्या बोलेगा, रिप्लेस करके दो, जैसे आप रिपेयर करा रहे थे। अगर डिफेक्टिव डैमेज मिलता है या अनफिट मिलता है, imported for replacement free of charge by the exporter in accordance with the custom rules. इससे रिलेटेड तुमको ल-, कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। तुमको लग रहा है क्या कोई क्वेश्चन बंद, इससे रिलेटेड नहीं आएंगे, जनरल पर्पस है तुम्हें, तुम्हें समझाने के लिए। उनने क्या किया है, पॉलिसी उठा के एज इट इज डाल दी है। अब डाली है तो हमें पढ़नी पड़ेगी, हम तो स्किप करेंगे नहीं।
हाँ, पर एक्चुअली बच्चे लास्ट अटेम्प्ट में ना ट्वेंटी फिफ्टीन से ट्वेंटी थी पॉलिसी जो थी, उसमें ये सारी चीजें इंक्लूडेड नहीं थी। It was just in scheme. 2015 था ना, इतने होशियार नहीं थे तब, सिर्फ एक रैंडम स्कीम थी, पाँच छह स्कीम जैसे तुम्हारी है ना जो अभी है, इसके अलावा और समझो तो हमने उसमें बस पहले समझा एफटीपी क्या है, फिर सीधे आ गए आईईसी कोड। आईईसी कोड के बाद हमने पढ़ा स्टेटस होल्डर वाली चीज, उसके प्रिविलेज, उसमें स्किल वाला नहीं था, एमएनएसटी स्कीम्स नहीं थे, जो तुमने ये टीई पढ़ा है, एक्सपोर्ट हब पढ़ा है, ये सब पुराने में कुछ नहीं था। और जो तुम ये पढ़ोगे कल, ये सब था। It was a simple small chapter, ठीक है, तुम्हारी पुरानी मॉड्यूल में होगा, तुम चेक कर सकते हो। अभी ये सारी नई स्कीम्स आ गई, ये सारी कंडीशंस आ गई जो अब तुम देख रहे हो। इसमें अभी आएगा एक्सपोर्ट काउंसिल, अब है कुछ नहीं, डिपार्टमेंट बनेगा तो लोगों को बिठाया हुआ है, तो कौन सी रजिस्ट्री है, क्या है, कितने लोग बिठाए है, कौन चेयरमैन है, वो काउंसिल, ये सब पहले नहीं था, अभी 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 जागे हैं, बनाया है उन्होंने ये सब। एक्सपोर्ट ऑफ रिपेयर्ड गुड्स, जैसे रिप्लेसमेंट करने दिया कि हमको पसंद नहीं आया आपका, वैसे रिपेयर करके भी दो। सामने वाले को एक साल की वारंटी दी हुई थी, ठीक नहीं, खराब हो गया एक साल में, तो रिपेयर करके दो। तो अगर रिस्ट्रिक्टेड है तो अलाउड नहीं है, उसके अलावा हर चीज आप रिपेयर करके वापस एक्सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। ऐसी स्पेयर्स, वारंटी स्पेयर्स, उसके पास कोई मशीन भेजी थी, उसके स्पेयर पार्ट टूट गए, तो अगर उसमें वारंटी है तो चुपचाप यहाँ से एक्सपोर्ट किया जा सकता है। Re export of imported goods found if, जो ऊपर अपन ने पढ़ा, private bonded warehouse for exports, public and private bonded warehouses मिल रहे थे इंपोर्ट्स में, एक्सपोर्ट में प्राइवेट आपको वेयर हाउस मिल जाएगा नियर द एयरपोर्ट वगैरह, या जहां भी आपको चाहिए शिपिंग के एरिया में, जो भी जैसा भी आपका एक्सपोर्ट होता है तो वो भी आपको एफटीपी पॉलिसी के हिसाब से अलाउड है। आप सेटअप कर सकते हो as per the department of revenue के टर्म्स एंड कंडीशन से। Payment and receipts on import and export, denomination of export contracts, all export contracts and invoices. अच्छा, तुम मुझे बताओ कि तुम यहाँ से एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तुम्हें पैसा काहे में चाहिए? इंडियन रुपीज में। तो वो वही बात कह रहे हैं कि जितने तुम्हारे इनवॉइसेस हैं तुम मेक श्योर करो कि वो तुम्हें कोई भी करेंसी दे, तुम्हें इंडियन रुपीज में वो पैसा मिल जाए, ठीक है। तो जितने भी तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, जितने भी तुम्हारे इनवॉइस होंगे, denominated either freely convertible currency और Indian rupees, but export proceed shall be reside in freely convertible currency. जिसका कन्वर्जन इंडिया में हम बैठ के किया जा सकता है वो वाली करेंसी में आप अपने इनवॉइसेस रेज कर सकते हो। मैं तुमको इसका एग्जाम्पल देती हूँ, कहीं कहीं डॉलर भी चलता है और उनका खुद का ओन करेंसी भी चलता है, ठीक है। तो अगर वो उनका ओन करेंसी, ठीक है, इंडिया में अगर एक्सचेंजेबल या फ्रीली कन्वर्टेबल नहीं होगा तो तुम हर ट्रांजेक्शन डॉलर में करो, ठीक है, या फिर तुम इंडियन रुपीज में करो। क्लियर? पूछो आस्था, यही पूछ रहे थे ना, मैं समझ गई थी, ठीक है।
However export proceeds, export हमको मतलब है तुम कितना पैसा ला रहे हैं, ठीक है, तुम कितना दे रहे हैं हमको उससे मतलब नहीं। तुम ये मार्क कर लो, एक वैस्ट्रो अकाउंट बनाया है उन्होंने, एक फ्रीली कन्वर्टेबल वास्त्रो वोस्त्रो अकाउंट, ठीक है, जिसमें आपका सारा पैसा, सारी डेटा, सारी डिटेल्स हमको देखनी है कि आपका पैसा एक्सपोर्ट प्रोसीड से आके वोस्त्रो अकाउंट में आ जाए, ठीक है। Contracts for which payments are received from Asian Clearing Union shall be denominated in ACU dollar. अगर एशिया से डील करो तो ACU dollar. All permissible in NRI subject to compliance under R. हाँ, अगर आपके इनवॉइसेस, पेमेंट, सेटलमेंट्स, एक्सपोर्ट और imports are permissible Indian rupees में मंगा रहे हैं तो जो आरबीआई की कंडीशंस हैं वो आपको फॉलो करनी है। फिर इन, फिर फॉलोइंग प्रोसीजर फॉलो करना है। ये दो पॉइंटर्स रीड करो अभी, अगर नहीं समझ आए तो पूछ लो। स्पेशल वोस्त्रो अकाउंट के बारे में ही लिखा है बच्चे, डिटेल में भी जा सकता है पर जिसको इतना एलैबोरेट करने का कोई वो नहीं है हमारे एग्जाम पर्पज से, इसलिए नहीं किया, ठीक है। बाकी सारे चैप्टर्स काफी डिटेल है। एफटीपी इज वो फोकस एरिया है जहाँ पे हमें क्वेश्चन आंसर बने, तुम्हारे सर के ऊपर से जाएगा और डिटेलिंग में गए तो। सारी पेमेंट इंडियन रुपीस में आके वैस्ट्रो अकाउंट में आ जाए, ठीक है। हमको मतलब यही है, हमको देखना है। अब तुम लोग अभी तक यही सोच रहे थे कि इतना इंडिया एक्सपोर्ट को प्रमोट कर रही है, उसको पता कैसे चल रहा है, तो इस अकाउंट में पैसा आएगा तो इंडिया को पता चलेगा। जब आप ड्यूटीज भरोगे थोड़ी बहुत, तो फ्री तो नहीं है, एक्सपोर्ट ड्यूटी वगैरह भी है, टैक्स भरोगे तो हमको पता चलेगा ना, तो हमारे रेवेन्यू आपके टैक्सेशन से आएगा, ठीक है। तो आप अच्छा खासा एक्सपोर्ट करो, हमको टैक्स भरो, तो हमारा इंडिया में डेवलपमेंट हो गया, और नाम तो हो ही रहा है वहां पे अगर प्रोडक्ट्स यूज हो रहे हैं Indian product. FTP schemes for export realisation in Indian, जो हमारी पॉलिसी है जितना आप एक्सपोर्ट प्रोसीड लेके आते हो उसमें वो एप्लीकेबल है। और अगर हम इसको लेके कोई स्कीम्स लाते हैं कि आपको इस चीज़ में हम छूट दे रहे हैं, आपको ये वाली ड्यूटी हम आपको नहीं अप्लाई कर रहे हैं, या ये वाली ड्यूटी में हम आपको कुछ भी ना कुछ डिस्काउंट्स दे रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें एफटीपी पे, ए, वो सारी एक्सपोर्ट प्रोसीड्स पे एप्लीकेबल है। Export proceeds realisation in Indian rupees against exports to Iran are permitted to avail export benefits, incentives, fulfilment of exports obligation under FTP at par with export proceeds, जो आपने फ्रीली इंडियन रुपीज में पैसा मंगाया। मतलब अगर आपकी इतनी है बकत कि आप इंडियन रुपीस वहां से मंगा ले रहे हो, तो क्योंकि आपकी करेंसी आपको वापस मिल रही है, तो उनके पास इंडियन करेंसी कम हो रही है ना, फिर वो खरीदने जाएगा, तो हम आपको अलग-अलग टाइप के इंसेंटिव्स, बेनिफिट्स भी प्रोवाइड करेंगे, जो बेनिफिट्स एफटीपी में मेंशन्ड होंगे।
अभी तक अपने ने ऐसा कुछ देखा नहीं, पर वो कह रहे हैं कि पैरा 2.5 डी टू में परमिटेड हैं कुछ ऐसे बेनिफिट्स जो आपको मिल जाएंगे। तो हैंडबुक प्रोसीजर में जो बेनिफिट लिखे होंगे वो आपको मिल जाएंगे। और ये कुछ बेनिफिट्स नहीं है, ड्यूटी के ही बेनिफिट्स हैं। और क्या बेनिफिट्स देगा आपको? नॉन रियलाइजेशन ऑफ एक्सपोर्ट्स, अगर पैसा ही नहीं आया तो क्या करोगे? बैड डेट हो जाएगा और पेनल्टी। तुम्हारी ड्यूटी है कि तुम्हें एक्सपोर्ट प्रोसीड्स मंगाना है, ये अपन ने पढ़ा है फॉरेन लॉ में, ठीक है, कि आपकी ड्यूटी है कि आपको वो सारे रियलाइज कराने हैं, रिपैट्रिएट करवाना है, ठीक है। तो if an exporter fails to realise export proceeds within the time specified by RBI, he shall without prejudice to any liability और penalty under any law in force be liable to return all the benefits incentives availed against any kind of exports और एक्शन जो एफटीपी में मिला हो। और एक्शन किस हिसाब से होगा? एफटी फॉरेन ट्रेड रेगुलेशन वाले एक्ट से, ठीक है। Export is exporter is unable unable to realise the export for reasons beyond his control, तो आरबीआई को अप्रोच कर सकता है और बोल सकता है प्लीज मुझे अनरियलाइज्ड अमाउंट के लिए आप मुझे कोई भी रेमेडी प्रोवाइड करो, क्योंकि ये अमाउंट अब अनरियलाइज्ड है, ये मुझे पैसा नहीं मिलेगा। पहली बात तो तुमसे सारे बेनिफिट्स हम वापस ले लेंगे, पर अगर आप आरबीआई को खुद इन्फॉर्म कर रहे हो कि मेरे साथ धोखा हुआ है, तो फिर डिपेंडिंग उसका क्या अप्रोच है, पर आपको उसको इन्फॉर्म करना है। फिर the payment realise through insurance cover would be eligible benefits for FTP. आप नीचे हम पढ़ेंगे, ये क्रेडिट एजेंसीज है ना, ये बेसिकली क्या करती है कि अगर तुम तुम इनके जिस एजेंसीज में रजिस्टर हो जाओ, तुम्हारा नुकसान होगा ना, हम भरपाई करेंगे, ठीक है। तो अगर तुमने अपने ये वाले पेमेंट्स का इंश्योरेंस करा रखा है कि कल को ये अमाउंट अनरियलाइज हो गया, तो एक्सपोर्ट क्रेडिट एजेंसीज इसका भरपाई कर देगी। तो अगर ये भरपाई हो जाती है तो आप वो एफटीपी के जो बेनिफिट्स ले रहे थे ना, वो आप लेते रहो, हम उसमें आपको रिस्ट्रिक्शंस या हम वापस आपसे वो बेनिफिट्स नहीं लेंगे, ठीक है। इसके जस्ट नीचे दिया हुआ है एक्सपोर्ट क्रेडिट एजेंसी, मार्क करो, रीड। मैं बता दे रही हूँ, ये सपोर्ट करता है आपको इंश्योरेंस में, गारंटी में और डायरेक्ट लेंडिंग में। तो लोन चाहिए तो वो भी दे देगा, इंश्योरेंस करा के दे देगा, और कल को आपके पेमेंट्स रिकवर नहीं कर पाते हो तो ये आपको वो रिकवर करेगा। तो उस टाइप की वो गारंटी देते हैं। तो गारंटी में क्या होता है, नाइन्टी परसेंट अभी ले लो, ठीक है, टेन परसेंट बाद में जब पूरा पैसा आ जाता है, वो वाले काम आपको एक्सपोर्ट क्रेडिट एजेंसी करा के देगा। अब export promotion council, recognition of export promotion council to function as registry authority to issue RCMC, ठीक है। आरसीएमसी यानी रजिस्ट्रेशन कम मेंबरशिप सर्टिफिकेट। तो अगर आप एक्सपोर्ट करते हो तो इस काउंसिल ए, अगर आप इस काउंसिल का पार्ट हो तो आपके पास ये सर्टिफिकेट होना चाहिए कि वहां के आप क्या हो, मेंबर हो। तो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल बनाया, जो क्या करेंगे बच्चे, क्या ऑब्जेक्ट होगा इसका, to promote and develop Indian export.
जैसा नाम वैसा काम। Each council is responsible for promotion of any particular group of products and services. तो इसके अंदर, इस काउंसिल के अंदर हमने क्या बना दिए हैं? ग्रुप्स बना दिए। इस प्रोडक्ट का तुम्हें प्रमोशन करना है, इस प्रोडक्ट का तुम्हें करना है, इस सर्विस का तुम्हें करना है। तो ये ग्रुप्स अपने अपने प्रोडक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। फिर इस जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है वो एलिजिबल है फंक्शंस जो भी रजिस्ट्री अथॉरिटी देगी under the registration cum membership certificates to its members. तो जो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको रजिस्ट्री प्रोवाइड करेगी वो वो आपको फुलफिल करनी है एज पर दिस सर्टिफिकेट। वो सर्टिफिकेट्स की डिटेल दी हुई है कैसे आप उस चीज को अप्लाई कर सकते हो। Any person applying for authorisation of import export under FDP except जो रिस्ट्रिक्टेड है तो वो आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। आ, और अप्लाइंग एनी अदर बेनिफिट या concession shall be required to provide RCMC granted by the competent authority in accordance with the procedure specified in handbook procedure. Council के अंदर अगर आपको मेंबरशिप चाहिए, ठीक है, तो आपको क्या लगेगा? आरसीएमसी, ठीक है। अगर आपके पास आरसीएमसी है या फिर इस कंपिटेंट अथॉरिटी से आपको सर्टिफिकेशन है तो आप अवेल कर सकते हो अपने एक्सपोर्ट्स के बेनिफिट्स, ठीक है। सर्टिफिकेट, अच्छा स्पाइसेस के लिए अलग सर्टिफिकेट है। और ये कॉयर पता है क्या होता है? बोरी, वही जूट, बोरी, बोरी का थ्रेड आता है, वो इंडिया का ही है कोर, ठीक है। तो इसके अगर एक्सपोर्ट्स करते हो तो इसके लिए आपको अलग से सर्ट, तो मसाले अब्रॉड में नहीं म-, बनते जो हमारे यहाँ बनते हैं, इसके लिए आपको अलग से सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। और कोयर के लिए, वो बोरी, वो जूट के लिए आपको अलग सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। इंटरप्रिटेशन ऑफ पॉलिसी, जो भी डीजीएफटी बोलेगा वो फाइनल है। तो अगर पॉलिसी का अगर मतलब डीजीएफटी ने कुछ और निकाला है तो जो डीजीएफटी बोलेगा वो फाइनल और binding on all exporters and importers रहेगा। अब डीजीएफटी के अंदर क्या क्या आता है? डीजीएफटी खुद chairman, additional DGFT headquarters members आते हैं, all joint DGFT headquarters looking after policy matters, joint DGFT member secretaries, any other person representative और डिपार्टमेंट के हिसाब से जो भी उनको कंसर्न मेंबर लगेंगे वो ऑप्ट कर सकते हैं, ठीक है, co-opted by the chairman. कौन कौन लोग हैं? चेयरमैन है, एडिशनल है मेंबर्स जो डीजीएफटी के लिए रहेंगे, और जॉइंट डीजीएफटी हेडक्वार्टर्स के और मेंबर्स, जॉइंट डीजीएफटी के मेंबर सेक्रेटरीज और other persons. Exemption from policy और प्रोसीजर्स। नॉर्म्स कमेटी याद है कहाँ पढ़ी थी? नॉर्म्स कमेटी रूल्स बनाते हैं विद इन 60 डेज बना देंगे इनपुट आउटपुट। तो अब हमने क्या किया है, पब्लिक इंटरेस्ट के चलते कहीं कहीं कुछ एग्जेम्पशंस, रिलैक्सेशन या रिलीफ्स दी हुई है जहाँ हमें लगेगा। और जो ये आपको एग्जेम्पशंस मिलेगा ना वो इन फॉलोइंग कमिटी से कंसल्टेशन होके आपको वो रिलीफ या रिजेम्पशन, एग्जेम्पशन वगैरह मिलेगा। कौन कौन सी कमिटीज? एक नॉर्म्स कमिटी है, एक ईपीएफजीजी है, वो वाली कमिटी जो कैपिटल गुड वाली है, ठीक है, और एक पॉलिसी रिलैक्सेशन कमिटी। इन लोगों से कंसल्टेशन होने के बाद आपको एग्जेम्पशन मिल सकता है कुछ ना कुछ प्रोसीजर से, ठीक है। हाँ बस बस कल हम पढ़ेंगे, तुम ये बस पढ़ के आ जाना, सेल्फ सर्टिफिकेशन।
बस फिर तुम्हें कुछ नहीं पढ़ना है। मैंने तुम्हें एक ये दिया है certification, developing district of export hubs पढ़ लिया, उसी का ही डिटेल वर्जन है। काफी काफी। और।